ब्रिटेन में एक बच्ची टॉइलेट ब्रश और कपड़े तक खा जाती है उसे सामयन्य चीजे खाने में कम रूची है उसे एक बिमारी के कारण हर समय भूख लगती रहती है इस बच्ची का नाम लिली म्यूलिन्स है इस बच्ची को पीका नाम की बिमारी है इस बिमारी में रोगी बिना पोशन वाला पदार्थ भी खाता रहता है शुरू में लिली की मां केंट ओविंटन को लगा कि बच्ची छोटी है इसलिए इस तरह की चीजे खाती है वह लिली को समझाती थी कि ये सब चीजे गंदी होती है लेकिन लिली नहीं मानी लेकिन जब लिली दो सल की हुई और उसने अपनी आदते नहीं छोड़ी तो उसकी माँ ने लिली को डॉक्टर को दिखाया डॉक्टर भी लिली की इस हरकत से सकते में आ गए अब लिली को सामान खाने में कम रूची है उसे टॉयलेट ब्रस, कपड़े आदी खाना ज्यादा पसंद है जब भी लिली को मौका मिलता है वो बातरूमें घुशकर कपड़े और टॉयलेट ब्रस जैसी चीजे खाती रहती है